एंडोक्राइनोलॉजी। ठीक है, हॉर्मोन्स का हमने जो बताया था, हम कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल दो टाइप के मेथड से होता है। एक तो न्यूरोनल हमारा सिस्टम है और दूसरा जो है वो हमारा हार्मोनल सिस्टम है। हार्मोन्स को हम जिस फील्ड में स्टडी कहते हैं उसको एंडोक्राइनोलॉजी कहते हैं। हार्मोन्स क्या है आपके अकॉर्डिंग कुछ आइडिया है?
हम्म, अ, मैं सुना हुआ है, पता है, लेकिन डेफिनेशन एज सच नहीं पता।
ठीक है, हॉर्मोन्स ऐसी सिक्रीशंस होती हैं हमारी बॉडी में जो कि डक्ट लेस ग्लैंड से सिक्रीट होती हैं। डक्ट लेस ग्लैंड्स का क्या मतलब, जैसे कि अगर मैं कहूँ कि हमारे पास <clears throat> जैसे बाइल जूस है। अब बाइल जूस जो सिक्रीट होता है वो किस तरह होता है, ये लिवर होता है और लिवर में हमारे पास यहाँ पर बाइलरी ट्री होता है और ये डक्ट आ रही होती है एक, और ये गॉल ब्लैडर होता है। ठीक है, गॉल ब्लैडर के अंदर बाइल जूस होता है। अब ये जो सिक्रीशन यहाँ से हो रही है यहाँ पे जाती है, ये एक डक्ट के थ्रू जा रही है। ठीक है, एक पाइप है, एक नाली है, एक ट्यूब है, उसके थ्रू हो रही है ये सिक्रीशंस, और ये सिक्रीशन एक स्पेसिफिक जगह पे जा रही है। ठीक है, कहाँ जा रही है, ये डिओडिनम में जा रही होती है। इस यस
अ, मिस आपने स्क्रीन चेंज की?
मिनट सॉरी। ठीक है, तो डक्ट के थ्रू जो है वो ये सिक्रीशंस जो है वो जा रही है, तो ये डक्ट लेस नहीं हुआ, ये डक्ट के साथ हुआ। ठीक है, तो गॉल ब्लैडर की जो सिक्रीशंस है, बाइल जूस वगैरह, वो डक्ट के साथ होते हैं, और ये डक्ट जो है ये कहाँ तक जा रही होती है, डिओडिनम में जा रही होती है। इसी तरह एक और हमारे पास जो है वो ऑर्गन होता है जैसे पेनक्रियाज। ठीक है, पेनक्रियाज जो अपने एंजाइम्स रिलीज करता है वो कहाँ करता है, वो भी डिओडिनम में रिलीज कर रहा है। ठीक है, जितने लाइपेज वगैरह जो भी वो अपनी सिक्रीशन करता है, तो ये सिक्रीशन एक डक्ट के थ्रू हो रही है। ठीक है, डक्ट के थ्रू डिओडिनम में जा रही है। लेकिन ग्लैंड्स ऐसी सिक्रीशंस होती हैं बॉडी की जो कि जिसमें जो डक्ट नहीं होती मौजूद, मतलब जो उसकी जो भी सिक्रीशन होगी वो डायरेक्टली हमारी ब्लड स्ट्रीम में डिफ्यूज हो जाएगी। ठीक है, अभी हम आगे टाइप्स ऑफ ग्लैंड सारे पढ़ेंगे, लेकिन एक मैं एक की एग्जांपल दे सकती हूँ कि जैसे ये हमारा किडनी है और किडनी के ऊपर एक हमारे पास ग्लैंड होता है जिसको एड रीनल ग्लैंड हम कहते हैं। एड्रीनल ग्लैंड जो होता है, क्योंकि किडनी के ऊपर है तो रीनल वर्ड इसलिए इसका होता है।
तो इसकी जो सिक्रीशंस है, अब इसके साथ आपको कोई भी ट्यूब, वायर या वेन या ब्लड वेसल्स वगैरह कुछ भी अटैच नहीं नजर आएंगी। ये जो भी अपनी सिक्रीशन करेगा वो इस तरह से बस ऐसी ही रिलीज हो जाएगी और वो ब्लड में जो ब्लड वेसल्स वगैरह होंगी वो उसमें खुद ही डिफ्यूज हो जाएगा। मतलब हमारी इसी कैविटी में, बॉडी की जो भी कैविटीज है वहां से ब्लड में होगा, ब्लड में जाएगा और ब्लड से जो है वो डायरेक्टली फिर वो टारगेटेड ऑर्गन्स पर जाता है। तो ये चीजें क्या हुई, ये जो भी सिक्रीशंस सिक्रीट हो रही है ये हमारे पास स्टिमुलस हो गया, ठीक है, क्योंकि हम रिलेशन क्या बना रहे हैं कोऑर्डिनेशन एंड कंट्रोल में, स्टिमुलस, रिसेप्टर और फिर रिस्पॉन्स, ठीक है। ये ये थीम है कि स्टिमुलस होना आपका जरूरी है, जिसकी स्टिमुलस की बाइंडिंग जो है वो रिसेप्टर के साथ होनी जरूरी है, और फिर ये जो जो भी अ, इस ये जो भी बाइंडिंग हुई है इसके नतीजे में कोई ना कोई रिस्पॉन्स जनरेट होगा। अब वो कुछ भी रिस्पॉन्स हो सकता है, तो कोई रिस्पॉन्स जनरेट होगा। तो यही थीम इसका भी है। एंडोक्राइनोलॉजी में भी हम इसी तरह ही चीज़ों को डिस्कस कर रहे होते हैं कि जिसमें हम अ, जो ग्लैंड है, ठीक है, ये अपनी सिक्रीशंस जो है वो पोर करेगा इन ब्लड स्ट्रीम। अच्छा, हम पोर का वर्ड यूज करेंगे और हम क्योंकि डक्ट से नहीं जा रही या किसी वेसल से नहीं जा रही, वो सिर्फ हमारी वेन्स में या ब्लड में डिफ्यूज होगी, जिस तरह से डिफ्यूजन होती है, जज्ब होगी, ठीक है, एब्जॉर्ब होगी। तो इसीलिए हम पोर का या एब्जॉर्ब का या इस तरह की टर्मिनोलॉजीज हम यूज कर सकते हैं। वेसल अगर अटैच हो गई तो इसका डक्ट लेस ग्लैंड वाला थीम जो है वो इसका खत्म हो जाएगा। तो डक्टलेस ग्लैंड्स की जो सिक्रीशन होती है उसको हम हार्मोन्स कह रहे होते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये सिक्रीशंस ब्लड में आए आने के बाद अब ये स्पेसिफिक होती हैं टारगेट ऑर्गन्स तक जाने के लिए, और जो भी टारगेट ऑर्गन होगा एक्स वाई जेड, जैसे ये सिक्रीशन ए है लेट सपोज, और इसको टारगेट ऑर्गन या टिश्यू पे, टिश्यू की अगर हम बात करते हैं तो ये एक टिश्यू है हमारे पास, सेल है और ये टिश्यू है। तो अब इस टिश्यू पे जब जाएगा, ये इसका ए है, ये बी है, ये सी टिश्यू है। तो अब इसके रिसेप्टर इस शेप के हैं, इसके रिसेप्टर इस शेप के हैं, इसके रिसेप्टर इस शेप के हैं।
तो अब ये जो ए वाली सिक्रीशन है ये इस तरह से सर्कुलर इन शेप है, तो ये आएगी और ये डायरेक्ट यहीं पे बाइंड करेगी। नो मैटर ये इसके ऊपर भी भले पोर हो जाए, लेकिन ये बाइंड नहीं हो सकती यहाँ से, ठीक है। पोर हो, हो भी जाए, यहाँ से इंटरेक्ट भी करे, आके इसके ऊपर गिरे भी ये सिक्रीशन, लेकिन इससे बाइंड नहीं हो सकती क्योंकि रिसेप्टर की इस मॉलिक्यूल के साथ एफिनिटी नहीं है। इसके लिए सबसे बस इन बॉडी में हमारे ये जितने भी एंजाइम्स और ये वाली सारी चीजें होती हैं, इनके लिए जो हमें चीज समझनी है वो हमारे पास पजल्स हैं। ये जो शेप, शेप वाले स्पेसिफिक वाले जो पजल्स होते हैं ना, जिसमें बस जो शेप है उसमें वही चीज फिक्स हो सकती है। ट्रायंगल है तो ट्रायंगल वाले सेक्शन में फिक्स होगा, सर्कल है तो सर्कल में, स्टार शेप का है तो वो स्टार में। तो इसी तरह सारे हार्मोन्स, सारी एंटीबॉडीज, सारे एंजाइम्स, जो कुछ भी हमारी बॉडी में रिसेप्टर से बाइंड हो रहा है, वो रिसेप्टर और उसका यही मैकेनिज्म है कि वो उसका शेप स्पेसिफिक होगा, जगह होगी तो वो बाइंड करेगा, नहीं होगी तो नहीं होगा। मतलब इस वाले, इस फ्लावर वाले में मैं ये वाला स्क्वायर वाला फिट नहीं कर सकती, और ये स्टार की शेप वाला मैं इस पेंटागोन वाली उसमें फिट नहीं कर सकती, वो जाएगा ही नहीं अंदर। तो बस यही सबका जो है वो मैकेनिज्म है सबकी इंटरेक्शन का। तो टारगेटेड ऑर्गन पे जाता है, तो इसीलिए ये बहुत ज्यादा स्पेसिफिक है, कहीं और से जब बाइंड ही नहीं करेंगे, जब टारगेट साइट से जाके बाइंड करेंगे तो टारगेट साइट ही जो है वो सिर्फ क्या करेगी, रिस्पॉन्स जनरेट करेगी। जब बाइंडिंग ही वहीं से हुई तो जिसके ऊपर रिसेप्टर हुआ इसका मतलब सिर्फ वही रिस्पॉन्स जनरेट कर सकता है और दूसरे टिश्यूज नहीं कर सकते। अब रिस्पॉन्स क्या चीज होगी, लेट सपोज कि यहाँ पर रिस्पॉन्स क्या होना है कि यहाँ पर हेयर ग्रोथ करवानी है आपको, ठीक है। अब ये जो हार्मोन रिलीज हुआ है ये ए वाले रिसेप्टर से जाके बाइंड हुआ है। अब ये जो ए वाला टिश्यू जो रिस्पॉन्स जनरेट करेगा वो क्या करेगा, अपने सेल्स पर हेयर की ग्रोथ करवा लेगा, ठीक है, क्योंकि उसको इंस्ट्रक्शन वही मिली है तो वो उसी वे में रिस्पॉन्ड कर रहा है। उसके साथ यही ए वाला रिसेप्टर आके हार्मोन बाइंड हुआ है, तो वो उसी की कमांड के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्ड कर रहा है। जिस तरह न्यूरोनल सिस्टम में हमारे पास था कि सेंसरी न्यूरॉन्स जब ब्रेन तक जा रही हैं, relay neurons and then motor neurons जो है वो अफेक्टर ऑर्गन से बाइंड होती हैं। तो बिल्कुल इसी तरह इससे जो हुआ है बाइंड वो इसी को ही डायरेक्ट करेगा। अब अगर ये हेयर ग्रोथ हेयर ग्रोथ का हार्मोन था तो ये टारगेट ऑर्गन पर जाकर हेयर ग्रोथ करवाएगा। ठीक है, यहाँ पर नहीं होगी, बस सिर्फ यहाँ पर जहाँ रिसेप्टर है। इसी तरह जैसे कि जो मेल्स होते हैं उनको जब प्यूबर्टी होती है तो उनके जो है वो फेशियल हेयर्स जो है वो ग्रो होने स्टार्ट हो जाते हैं, पहले नहीं होते, और जब वो प्यूबर्टी पे पहुँचते हैं तो उनके फेशियल हेयर्स जो है वो ग्रो होना शुरू कर जाते हैं। अब वो फेशियल हेयर्स क्यों ग्रो कर रहे हैं सिर्फ इस एक डिफाइंड रीजन में, मतलब यहाँ क्यों नहीं कर रहे, यहाँ भी पूरे बाल हो जाने चाहिए थे चीक वाले एरिया पे, यहाँ क्यों नहीं कर रहे? क्योंकि इस एरिया में जहाँ पर चीक्स है वहाँ पर रिसेप्टर मौजूद नहीं है अ, उस हार्मोन का। ठीक है, तो ये जो एरिया है यहाँ पर उसका रिसेप्टर मौजूद नहीं है। और जो ये सारे एरियाज है जहाँ जहाँ ग्रो कर रहा है सिर्फ उसी सेल से या उसी टिश्यू से ही जो है वो हेयर जो है वो ग्रो कर रहा है, तो इसका मतलब यहाँ पर जो है वो रिसेप्टर प्रेजेंट है। तो प्यूबर्टी पर जब मेल हार्मोन्स सिक्रीट होना स्टार्ट होते हैं तो हार्मोन्स, अब उस हार्मोन का जो रोल होगा वो जिस जिस टारगेट ऑर्गन के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, डिपेंड करता है कि कहाँ। अम, अच्छा ये भी इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस की तरह है, लाइक जैसे इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस सारी सेम होती हैं, तो अब अगर हम हार्मोन की बात कर रहे हैं तो जैसे टेस्टो टेस्टोस्टेरोन जो होता है मेल हार्मोन, ये सेम है, ठीक है, इसकी कंपोजिशन सेम है। अब ये डिफरेंट ऑर्गन्स पर जाके टारगेट कर रहा है, ठीक है। अब टारगेटेड ऑर्गन्स जैसे हमारे पास फेशियल हेयर्स है, डीपनिंग ऑफ वॉइस है, ठीक है, और और जो है वो मसल्स इनहेंसमेंट है, ठीक है। और अ, जो इनलार्जमेंट ऑफ जो प्राइवेट पार्ट्स होते हैं उस उस पे एक्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये सारे जो डिफरेंट टिश्यूज हैं, हार्मोन सिर्फ एक है, अब इन सारे टिश्यूज पर यही रिसेप्टर मौजूद होगा, ठीक है, और जगह पर नहीं है, लेकिन अ, जो वॉइस वाली जगह है, जहाँ मसल इनलार्जमेंट की जरूरत है, जहाँ फेशियल हेयर्स की जरूरत है, वहाँ वहाँ ये रिसेप्टर्स टेस्टोस्टेरोन के मौजूद होंगे। तो सिर्फ वहाँ पे क्या होगा कि उस पे ये बाइंड करेगा और वो सेल जो भी है उसको जब इंस्ट्रक्शन मिलेगी वो सेल वैसा ही रिस्पॉन्स जनरेट करेगा। अब वो रिस्पॉन्स जो है वो डिफरेंट हो सकता है। अब जहाँ डीपनिंग ऑफ वॉइस होनी है वहाँ डीपनिंग ऑफ वॉइस होगी, वहाँ हेयर ग्रो नहीं करेंगे, ठीक है। जहाँ मसल इन्हेंसमेंट हो रही है, मतलब उनके बाइसेप्स और ट्राइसेप्स जो होते हैं वो मेल के, वो बहुत ज्यादा इन्हेंस हो जाते हैं, तो वो टेस्टोस्टेरोन की वजह से होते हैं। तो वो भी जो है वहाँ पे हेयर ग्रोथ नहीं होनी शुरू हो जाएगी, वहाँ मसल इन्हेंस होगा, मसल का साइज इन्हेंस होगा। तो ये डिफरेंस है, मतलब जैसे नर्व इम्पल्सेस सारी सिमिलर होती हैं, तो हार्मोन अगर एक हार्मोन है वो कॉम्पोजिशन में सेम होगा, बस उसके टारगेट ऑर्गन्स अगर डिफरेंट है तो वो डिफरेंट जगहों पर डिफरेंट तरीके से रिस्पॉन्ड करेगा, ठीक है। अब एंडोक्राइन सिस्टम में हमारे पास आ, हम क्या क्या है, a kind of coordination and response system, ठीक है, irrespective of organisms voluntary control. मतलब हम सोच के रिलीज नहीं कर सकते हार्मोन के, हम सोच रहे हो और अ, हम चाह रहे हो कि अभी हार्मोन रिलीज हो जाए, ऐसा नहीं होगा। बॉडी की एक अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक है, ठीक है, वो सारे हार्मोन्स उस क्लॉक के अकॉर्डिंग काम कर रहे होते हैं और उसी के अकॉर्डिंग जो है वो रिलीज होते हैं, उसी के अकॉर्डिंग उनका अप एंड डाउन चल रहा होता है। फिर हमारी अपनी बॉडी का एक बैलेंस मैकेनिज्म भी है। अल्लाह ताला ने कोई चीज ऐसा नहीं रखी कि कोई चीज ज्यादा होगी तो वो ज्यादा ही होती चली जाएगी और उसका कोई फीडबैक मैकेनिज्म नहीं होगा। मतलब अल्लाह ताला ने ऐसा सिस्टम रखा है हमारी बॉडी का कि अगर कोई चीज ज्यादा हो रही है तो उसको कम करने के लिए उसी का ज्यादा होना इम्पोर्टेंट है। मतलब वो ज्यादा होगा तभी उसको कम करने वाला सिस्टम जो है वो एक्टिवेट होगा, उससे पहले उसको कम करने वाला सिस्टम एक्टिवेट नहीं हो सकता। मतलब जब उसकी कंसंट्रेशन, अभी हम आगे पढ़ेंगे कि किस तरह से जो है वो ओवर एक्सप्रेशन जब होती है तो फिर दूसरा मैकेनिज्म कैसे स्टार्ट होना शुरू हो जाता है जो उसको कंट्रोल करता है, उसको सप्रेस करता है। तो ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये खुद ब खुद हमारी बॉडी जो है वो कर रही है ये चीजें। अच्छा, सिक्रीट्स केमिकल मैसेंजर्स। अब हम न्यूरोनल उसमें हम क्या कह रहे थे, न्यूरोट्रांसमीटर।
मतलब वो जो इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस जो जनरेट हो रही थी और वो जब साइनैप्स पे जब वो वेसिकल बनकर जो दूसरे उस पे डिफ्यूज हो रही थी, वो न्यूरोट्रांसमीटर की फॉर्म में हो रही थी। तो यहाँ पर हम जो इस केमिकल मैसेंजर की बात कर रहे हैं, मतलब क्योंकि है तो बेसिकली केमिकल एक कंपाउंड की तरह ही है सारी चीजें, तो इसको हम हार्मोन्स कह रहे हैं। ठीक है, डक्टलेस ग्लैंड्स होते हैं, generate response to the target organ whether near और फार। ठीक है, अफेक्टर ऑर्गन्स में क्या हो रहा था? अफेक्टर ऑर्गन जैसे अब हाथ का है तो वो हाथ पे ही मौजूद होगा affector organ. Blinking of eye है तो वो अफेक्टर ऑर्गन आई के पास ही मौजूद होगा, मतलब दूर नहीं है कि पैर में मौजूद हो अफेक्टर ऑर्गन, कि हमारे आंख में हमें इस इम्पल्स रिसीव हुई हो और हमारे पैर में उसका रिस्पॉन्स जनरेट हो रहा हो, इतनी दूर का उसमें इतना सिस्टम नहीं होता। इसमें यह है कि इसमें जितना भी दूर आपके पास टिश्यू मौजूद हो, जो टारगेट टिश्यू है वहीं पे ही हार्मोन जाके बाइंड करेगा, उसके अलावा वो कहीं और बाइंड नहीं कर सकता। ठीक है, so endocrine system is a kind of a coordination and response system irrespective of organisms voluntary control which secrete chemical messengers hormones into bloodstream to target organs by ductless glands in order to elicit a response. ठीक है, ये तो एक बहुत बड़ी एक थ्योरेटिकल डेफिनेशन हो गई। ठीक है, ये आपको याद करनी है, समझनी है अपनी नॉलेज के लिए। जब पेपर में अगर आता है सवाल और आपको लिखना है पॉइंट्स में, तो आप इस तरह पॉइंट्स बनाकर लिखोगे कि आपसे अगर एंडोक्राइन सिस्टम पूछा जा रहा है तो पहला पॉइंट ये होगा, दूसरा पॉइंट ये होगा, तीसरा पॉइंट ये होगा, चौथा पॉइंट ये होगा और पांचवा पॉइंट ये होगा। इस तरह करके आप पॉइंट्स में बहुत लंबी आपको बात नहीं करनी। जो एग्जामिनर है, जो चेक कर रहा है, उसको पता है सारी चीजें, ठीक है, उसको आपको समझाना नहीं है, आपको उसको पढ़ाना नहीं है कुछ, आपको अपनी इंफॉर्मेशन देनी है कि कि मुझे ये बात पता है और ये इस इस तरीके से है। तो इतना थ्योरेटिकल इतना जाने की जरूरत नहीं है, टू दी पॉइंट बात करें लेकिन करेक्ट बात करें। तो हमारे पास एंडोक्राइन सिस्टम में हमारे पास यहाँ पर जो है वो एट ग्लैंड्स होते हैं, ठीक है, जो कि डिफरेंट हार्मोन्स को जो है वो सिक्रीट कर रहे होते हैं। जैसे कि हमारे पास होता है हाइपोथैलेमस। हाइपोथैलेमस जो है वो हमारे ब्रेन के अंदर होता है, ठीक है, ब्रेन के बिल्कुल नीचे जो है वो लोकेट कर रहा है। अच्छा, हाइपोथैलेमस, खैर अभी चले, अभी हम इसकी उस पे आएंगे फंक्शंस पे। फिर हाइपोथैलेमस के ही नीचे यहाँ पर एक ग्लैंड होता है जिसको कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड्स।
फिर हमारा यहाँ पर होता है हमारा नेक में थायराइड ग्लैंड। फिर थायराइड के साथ ही इधर ही ऊपर एक लगा हुआ होता है पैराथायरॉयड ग्लैंड, ठीक है। दोनों साथ साथ ही होते हैं आपस में, अलग होंगे क्योंकि इस इसका जो है ये इसका एक अलग मैकेनिज्म होगा, उसका अलग होगा, मतलब टिश्यू दोनों के अलग अलग होंगे, थायराइड और पैराथायरॉयड के। फिर एड्रीनल ग्लैंड होगा। एड्रीनल ग्लैंड क्या है, ये जो किडनी के ऊपर मौजूद है, इस तरह से किडनी होती है और इसके ऊपर मौजूद होता है। फिर पीनियल बॉडी है, ये हमें डिस्कस नहीं करनी, ठीक है। ये कहाँ पर होती है, ये ये ब्रेन में ही होता है, ठीक है, इसको हमें डिस्कस नहीं करना। फिर ओवरीज होती हैं, ठीक है, और टेस्टिस होते हैं जो कि मेल्स के अंदर होते हैं, ठीक है। ओवरीज और टेस्टिस बेसिकली तो हमारे पास ये गोनेड्स हैं, ठीक है, लेकिन ये हमारा रिप्रोडक्टिव पार्ट से रिलेटेड है, लेकिन ये हार्मोन्स भी सिक्रिएट कर रहे होते हैं, ठीक है, तो इसीलिए इनको एंडोक्राइन सिस्टम में भी रखा गया है। मतलब एक चीज के अलग अलग फंक्शंस भी होते हैं। इवन कि आप इस पिक्चर में देख रहे हो कि पेनक्रियाज भी यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर मैंने शायद मिस कर दिया है पेनक्रियाज को लिखना। पेनक्रियाज भी जो है वो एज अ ग्लैंड भी काम करता है, वो एक डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट तो है ही है, साथ साथ वो दो टाइप के हार्मोन सिक्रीट करता है, वो भी हम पढ़ेंगे। तो उस वजह से इसको भी ग्लैंड कहा जाता है। वो डक्टलेस सिक्रीशंस करता है, वो वाली जो उसकी पेनक्रियाज की सिक्रीशन होंगी वो डिफ्यूज होंगी, वो डिओडिनम में नहीं जाएंगी, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? कोई क्वेश्चन?
उसमें पूछना था जो आपने बताया था एक पेन ये वो लिखना है पेनियल ग्लैंड।
नहीं, इसकी जगह पेनक्रियास लिख दो, इसको हटा के पेनक्रियास,
ओके लिख।
ठीक है। अच्छा, अब हार्मोन्स क्या है? What is the definition of hormone? A chemical substance produced by gland carried by the blood which alters the activity of one or more specific target organ, ठीक है। तो ये हमारे पास बुक की डायग्राम है, उसमें ये मौजूद है। अच्छा, अब हमारे पास हमें जो जो चीजें पता होनी चाहिए, क्योंकि हम रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर भी पढ़ के आ चुके हैं। अच्छा, पेपर में हमारे पास थ्योरी में क्या चीज होती है? थ्योरी में आपके पास चैप्टर वाइज क्वेश्चन नहीं आएंगे। आपने थीम पढ़ लिया ना एक चीज का, तो उस थीम से रिलेटेड डिफरेंट क्वेश्चंस आ जाएंगे। अब अगर वो आपको रिप्रोडक्टिव सिस्टम का कुछ सवाल देंगे तो हो सकता है वो इस चैप्टर के क्वेश्चंस भी जो रेलेवेंट है वो उसमें ऐड कर दें, एक एक दो दो मार्क्स के। तो इसीलिए वो जब तैयारी करने बैठे, जब पढ़ने बैठे, तो दोनों चीजों को साथ साथ लेकर पढ़े कि मतलब कि यहाँ पर ये हो रहा है, यहाँ पर ये हो रहा है, ये हो रहा है, ये हो रहा है, तो सबको इंटरकनेक्ट करके और इंटरलिंक करके सारी चीजों को एक साथ पढ़े, ताकि वो जो एक पूरा सीक्वेंस बन रहा है वो सबका एक सा सीक्वेंस क्रिएट हो। जैसे कि अब यहाँ पर एक एग्जांपल दी हुई है प्रोलैक्टिन। अब प्रोलैक्टिन एक हार्मोन है जो बेसिकली पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, जो हमारे ब्रेन के जो नीचे है, हाइपोथैलेमस के नीचे है, ये ग्लैंड सिक्रीट करता है। अच्छा, इसका टारगेट ऑर्गन क्या है? It activates milk production in the women who are breast feeding. ठीक है, सो ये हार्मोन जो है प्रोड्यूस करता है। अच्छा, सिर्फ प्रोड्यूस कर रहा है। अभी यहाँ पे भी इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये सिर्फ अभी प्रोड्यूस कर रहा है, ये रिलीज नहीं कर सकता। रिलीज करने के लिए दूसरा हार्मोन रिक्वायर्ड है। ठीक है, तो ये पिट्यूटरी ग्लैंड से ये हार्मोन सिक्रीट हो रहा है और जहां जहां जो टिश्यूज होंगे, ब्रेस्ट टिश्यूज, एडिपोज टिश्यूज, ये वहां पर इसका रिसेप्टर मौजूद होगा और वहां से ये जाके बाइंड करेगा और वहां प्रोडक्शन स्टार्ट करेगा। ठीक है, और ये जब तक प्रेगनेंसी नहीं होगी, जब तक बर्थ नहीं होगी, जब तक ये हार्मोन भी नहीं रिलीज होना स्टार्ट होगा। ठीक है, ये हार्मोन भी जब ही रिलीज होगा जब प्रेगनेंसी होगी और चाइल्ड बर्थ होगी, उसके बाद ही होता है। ठीक है, इसके अलावा जैसे हमारे पास एक हार्मोन है एड्रेनालाइन। ठीक है, एड्रेनालाइन एक ऐसा हार्मोन है, कभी आपने देखा है कि अम, कभी कोई हॉरर मूवी देख रहे हो और घर पे कोई ना हो या अंधेरा हो या कुछ भी हो और कुछ भी हमें कोई चीज फील हो जिसको हम रिलेट कर रहे हो कि अभी हमने जो मूवी देखी है या कोई चीज या ऐसी बातें करी है या कोई किस्सा सुना है कोई डरावना, तो अचानक से हमें जब डर लगता है तो ऐसा लगता है हमारी बॉडी में कोई चीज सर्कुलेट हुई है, या कोई स्नैचिंग के लिए कोई आ जाए, या किसी किसी को किसी चीज से डर लग रहा है, किसी को डॉग से डर लग रहा है, किसी को बिल्ली से डर लग रहा है, अचानक से कोई चीज आ जाए, तो वो जो अचानक से जो एक आपको एक जो फियर के जो सेंसेशन होती है ना, जो आपको ऐसा एकदम से पूरी बॉडी में ऐसा लगता है कि कोई चीज सर्कुलेट हुई है, वो बेसिकली एड्रेनालाइन हार्मोन होता है, जो कि फाइट और फ्लाइट, जैसे अब फाइट हो रही है कि कोई आप पे चीखे जा रहा है, आपकी उससे बहुत बुरी लड़ाई हो गई और वो हो गई, बाज दफा ऐसा होता है कि उसमें भी आप डर भी रहे होते हैं जब आपकी बहुत कोई अम, इस तरह की हो, किसी खराब इंसान से लड़ाई हो जाए और वो बहुत ज्यादा आप पे शाउट कर रहा हो और उस तरह से कर रहा हो, तो अगर जो अच्छा इंसान होगा उसको उससे भी डर लगेगा कि मतलब कि ये किस तरह से मुझसे बात कर रहा है, ये किस तरह से वो कर रहा है, तो तब भी जो है वो फाइट में जब इंसान डिफेंसिव उसमें होता है तब भी ये हार्मोन रिलीज होता है। इसी तरह जो एनिमल्स मैमल्स जो डिफरेंट हैं, हम देखते रहते हैं रात में बिल्लियाँ आपस में लड़ रही हैं और या डॉग्स आपस में जो है वो लड़ रहे हैं, तो उसमें से कुछ जो होते हैं वो अपने डिफेंस पोजीशन पे होते हैं, कुछ जो होता है वो फाइटिंग और वो और उसी तरह वो गुर्रा रहे होते हैं, तो उनके अंदर भी एड्रेनालाइन हार्मोन जो है वो रिलीज हो रहा होता है। तो एड्रेनालाइन हार्मोन जो होता है वो फाइट और फ्लाइट हार्मोन है, ठीक है, मतलब डर में और अ, उसमें फाइट में जो है वो रिलीज होता है। तो जो भी डेंजर वाली सिचुएशन होती है ना, ये उसमें ये हार्मोन रिलीज होता है। और अब इसके टारगेट ऑर्गन्स क्या क्या होंगे, जब हमें डर लग रहा होता है तो हमारे जो हाथ अ, के जो बाल हैं या जितने भी हमारे हेयर्स हैं वो इरेक्ट होना स्टार्ट हो जाते हैं, मतलब जो जिसे कहते हैं ना कि रोंगटे खड़े हो गए, वो चीज। और उसके अलावा पसीना आना शुरू हो जाता है, स्वेटिंग स्टार्ट होती है। तो टारगेट ऑर्गन क्या हुआ, स्वेट ग्लैंड्स जो है वो इसका टारगेट साइट हो गई या टारगेट टिश्यू हो गया। फिर उसके बाद जिसको ज्यादा ही डर लग रहा है उसको सर्दी थोड़ी सी लगेगी, शिवरिंग सी होने लगेगी, या अ, और इस तरह से डिफरेंट आपकी हार्ट बीट तेज होगी, ठीक है, घबराहट स्टार्ट होगी तो हार्ट बीट तेज होगी। तो इसके वो वो जगहें जो है, जैसे हार्ट बीट अब तेज हो रही है तो हार्ट के ऊपर भी इसका असर है। फिर डिफरेंट सारी जगहों पे जो है वो इसके अफेक्ट्स होंगे, ठीक है। हार्मोन क्या करता है, स्पीड अप करता है या स्लो डाउन करेगा या ऑल्टर कर देगा उन जो भी टारगेट ऑर्गन या टिश्यू है उसकी एक्टिविटी को, ठीक है। स्पीड अप किस सेंस में कह रहा है कि जब प्यूबर्टी पे पहुँचता है इंसान, मेल हो चाहे फीमेल हो, जब वो प्यूबर्टी पे पहुँच रही है तो उस वक्त उसके स्लो, आपकी सारी सिक्रीशंस उस वक्त स्लो हैं। अब आहिस्ता आहिस्ता वो स्पीड अप होना शुरू हो जाती है। जब ज्यादा सिक्रीट हो रहा है तो ज्यादा ग्रेजुअली जो है वो अ, आपकी इन्हेंसमेंट जो है वो ऑब्जर्व होना स्टार्ट हो जाती है। मतलब अगर कोई बॉय होगा तो उसकी फेशियल हेयर्स नहीं हो रहे होंगे, और फिर वो अपने जैसी sixteen seventeen eighteen nineteen twenty तक पहुँचना स्टार्ट करेगा तो वो उसकी जो ग्रोथ है वो ज्यादा होना शुरू हो जाएगी। और स्लो डाउन भी बहुत सारी चीजों कर रहा होता है रिवर्स अपने फीडबैक मैकेनिज्म पे कि कोई हार्मोन ज्यादा है तो उसके इफेक्ट को कम करने के लिए दूसरा जो है वो रिलीज भी होता है हार्मोन। अच्छा, After being secreted, hormones do not remain permanently in the blood but are changed by the liver into inactive compounds and excreted by the kidney. ठीक है, अब हमने अ, जो अभी तक अ, जो मैकेनिज्म जब हम एक्सक्रीशन वाला चैप्टर भी जब हम पढ़ रहे थे हमने मेटाबॉलिज्म वाली जो चीज पढ़ी थी उसमें मैंने आपको समझाया था कि ब्लड में जो चीज चली गई, जो भी हमने डाइजेशन करी, जो कुछ हमने खाया, हर चीज हमारी ब्लड में मौजूद है। अब ब्लड के बाद वो जाती है मेटा मेटाबॉलिज्म के लिए लिवर के अंदर, ठीक है। लिवर उसको एक्टिव या इनएक्टिव करता है, या उसको जो है वो अम, अगर टॉक्सिक है तो उसको लेस टॉक्सिक करता है, और उसको अ, उसको लेस मतलब इनएक्टिव कर देता है, मेटाबोलाइज उसको करके, और जितना उसका यूज होना था वो हो गया, अब उसका कोई यूज नहीं है तो उसको इनएक्टिव करके किडनीज की तरफ भेज देगा और किडनी उसको एक्सक्रीट आउट कर देंगी, ठीक है। तो ये सारा पाथवे होता है। तो कोई हार्मोन या अम, कोई भी चीज इनएक्टिव कब हो रही है, इनएक्टिव कब होगी, जैसे हम एक स्पेसिफिक साइट की बात कर रहे हैं कि शेप स्पेसिफिक है रिसेप्टर, ठीक है। अब जैसे ये रिसेप्टर है, अगर ये अगर हार्मोन है, अब लेट सपोज मैं बोल रही हूँ यहाँ पर ओ एच लगा हुआ है, तो इसकी शेप थोड़ी सी चेंज हो गई, मतलब ये अभी अ, इस उसमें इस रिसेप्टर पे बाइंड नहीं कर सकता क्योंकि इसके साथ ओ एच लगा हुआ है, इसको यहाँ पे अटैचमेंट में थोड़े से मसले होंगे, ये यहाँ अटैच नहीं हो सकता। अभी ये लगा हुआ है एक कोई अ, सभी आपके पास एलिमेंट, ये रिमूव होगा, ये रिमूव होना चाहिए। जब ये रिमूव होगा तब ये इस तरह का ट्रायंगल बन जाएगा और अब ये इसमें इजीली फिट हो सकता है। तो जब ये इसमें इजीली फिट हो सकता है इसका मतलब ये अभी अपनी एक्टिव स्टेट में है, ठीक है। ये ओ एच जो लगा हुआ है इसका मतलब ये अभी इनएक्टिव है, ठीक है। तो यहाँ पर जो बात समझाई जा रही है कि पहले हमारे पास इनएक्टिव ही होते हैं सारी चीजें, जब हमारी बॉडी को जरूरत होती है तो एंजाइमेटिक रिएक्शंस होते हैं और इनकी जो भी चीज को क्लीव होना होता है, जिसको हटना होता है वो हट जाती है, और बाकी का जो प्रोडक्ट होता है, ये चीज जो रिक्वायर्ड है वो रह जाती है और ये रिसेप्टर से बाइंड हो जाएगी। अब जब इसका काम खत्म हो जाएगा, तो जब हार्मोन्स परमानेंटली ब्लड में नहीं रहते, जब इसका रोल खत्म हो गया तो ये यहाँ रिलीज हो जाएगा, ठीक है। अब ये यहाँ रिलीज हो गया तो इसका अब बॉडी में कोई रोल नहीं है, इसका काम, इसका अफेक्ट, इसकी हर चीज खत्म हो गई। अब दोबारा इसको इनएक्टिव करना है बॉडी को, ये पहले भी इनएक्टिव था, अब बॉडी को यूज खत्म हो गया, अब भी इनएक्टिव, तो फिर दोबारा से कोई सा एंजाइम आएगा और इसके साथ ओ एच लगा देगा, तो अब ये दोबारा से क्या हुआ, इनएक्टिव हो गया।
अब ये इनएक्टिव हो गया, अब ये लिवर में चला जाएगा और लिवर से किडनी में जाएगा और एक्सक्रीट आउट हो जाएगा। ठीक है, तो इनिशियली इनएक्टिव ही होता है जब बॉडी सिंथेसाइज भी कर रही होती है हार्मोन्स को, फिर कोई एंजाइम आके उसको एक्टिव करता है, उसको कट डाउन करता है, उसका वो पार्ट जो उसको इनएक्टिव बना रहा था, और उस तरह से उसको वो कर देता है। जैसे कि फीमेल हार्मोन्स होते हैं, ठीक है, अब उसमें अम, अ, जैसे ईस्ट्रोजन है, अब ईस्ट्रोजन है ये एक एक्टिव मॉलिक्यूल है। अब इसके साथ अगर आप कुछ भी अटैच कर दो ईस्ट्रोजन के साथ, लेट सपोज के एस ओ फोर हम ऐड कर रहे हैं, सल्फेट, तो अब ये सल्फेट इसके साथ जब तक बाइंड रहेगा ये ईस्ट्रोजन हार्मोन अपना काम नहीं कर सकता और ये इनएक्टिव रहेगा। ठीक है, अब किसी एंजाइम को आना है यहाँ पर और इसको सल्फेट को जो है वो रिमूव करना है यहाँ से। जब ये एंजाइम जो है ये आके इस सल्फेट को रिमूव करेगा यहाँ से, तो अब ईस्ट्रोजन क्या हो गया, एक्टिव हो गया। तो अब ये एक्टिव फॉर्म में है, अब ये अपने रिसेप्टर से बाइंड कर जाएगा। क्लियर है कोई क्वेश्चन यहाँ पे?
No miss.
यहाँ पे कुछ डिफरेंसेस हैं एंडोक्राइन और नर्वस सिस्टम के, ठीक है, वन वन वर्ड छोटे छोटे से इसमें है, इसको एज it is याद कर लें, ठीक है। एंडोक्राइन में क्या है, ट्रांसमिशन ऑफ केमिकल हो रहा है, इसमें ट्रांसमिशन ऑफ इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस होता है। ये ट्रांसमिशन वाया ब्लड होता है, ठीक है, और, अ, ये नर्व्स के थ्रू होता है, न्यूरोनल सेल्स के थ्रू होता है। नर्व्स लिख लें, न्यूरोनल सेल्स लिख लें, इसको मॉडिफाई आप कर सकते हैं। इसमें स्लो ट्रांसमिशन होती है और इसमें रैपिड होती है। इसमें रैपिड इसलिए होती है कि जैसी ही आपको कोई गर्म चीज लगी आपको फौरन आप हाथ हटाओगे, तो ये बिल्कुल सेकंड्स का काम है। लेकिन एंडोक्राइन सिस्टम की सिक्रीशन स्लो होती है, मतलब अ, हम जैसे प्यूबर्टी पे पहुंच रहे हैं, अब प्यूबर्टी पे हार्मोन्स रिलीज होना बहुत पहले स्टार्ट हो जाते हैं, लेकिन उसका अफेक्ट बहुत देर में आना शुरू होता है, ठीक है, एक साल में, दो साल में, उस तरह से देर से इफेक्ट आने शुरू होते हैं और बहुत स्लो होते हैं। मतलब ऐसा नहीं होता कि अगर मेल्स को प्यूबर्टी पे पहुंच गए तो एकदम से पूरी बहुत बड़ी घनी सी दाढ़ी आ जाएगी। उनको स्लो स्लो पहले थोड़े से बाल आएंगे, फिर उससे ज्यादा आएंगे, फिर उससे ज्यादा आएंगे, फिर जब वो अपनी बड़ी एज में पहुंच जाएंगे तब वो इनहेंस होगी चीज। तो स्लो हो रहा है, मतलब ऐसा नहीं हो रहा है कि एक टारगेट पे एक ऑर्गन हार्मोन पहुंच गया और एकदम से फॉरेन रिएक्शन हो जाएगा, नहीं, बिल्कुल स्लो एंड स्टेडी उसका काम हो रहा होता है। हार्मोन जो होता है वो डिस्पर्स थ्रू आउट the body होते हैं, मतलब डक्टलेस ग्लैंड से सिक्रीट हो रहे हैं तो इसका मतलब पूरी बॉडी में वो डिफ्यूज हो सकते हैं, बाइंड और अपना अफेक्ट वहीं पर शो कर सकते हैं जहाँ इसका रिसेप्टर होगा, और उसके अफेक्ट लॉन्ग टर्म होते हैं, ठीक है। एंडोक्राइन सिस्टम के अफेक्ट लॉन्ग टर्म होते हैं। ऐसा नहीं है कि अगर टेस्टोस्टेरोन हार्मोन ब्लड में आया, ठीक है, मेल्स के सेल से इंटरेक्ट किया, बियर्ड ग्रो करी, अब वो एक्सक्रीट भी हो जाएगा अगर टेस्टोस्टेरोन, तो ऐसा नहीं है कि फेशियल हेयर्स वापस से गायब हो जाएँगे, ठीक है। लॉन्ग टर्म अफेक्ट रहेगा, थ्रू आउट लाइफ रहेगा, और वो खत्म, अब रिवर्स बैक नहीं हो सकती वो चीज, ठीक है। वो जो भी अफेक्ट हुआ है वो लॉन्ग टर्म है। जबकि न्यूरोनल जो अफेक्ट्स होते हैं वो शॉर्ट लिव्ड होते हैं, मतलब हमने गर्म चीज को हाथ लगाया फौरन हम हटा लेंगे, वो बस सेकंड्स की बात है, बस वो तब तक रहेगा, उसके अलावा नहीं रहेगा। अनटिल अनलेस कोई इंसान बैठ के सोचता रहे कि मेरे गर्म चीज से जो है वो हाथ लग गया और ये हो गया वो हो गया, तो उस पे वो फिर बहुत ज्यादा अ, कुछ हो जाएगा, कुछ असर। वैसे बहुत शॉर्ट लिव्ड, जो इम्पल्स का ड्यूरेशन है वो बहुत ज्यादा शॉर्ट लिस्ट होता है। अच्छा, वाई डक्टलेस ग्लैंड्स? अच्छा, डक्टलेस ग्लैंड्स जो होते हैं, अम, हमारे पास यहाँ पे कुछ डाइजेस्टिव ग्लैंड्स भी इंक्लूड है यहाँ पे, ठीक है। और जो हमारे डाइजेस्टिव ग्लैंड्स हैं, जैसे मैंने आपको बाइल और उसका बताया, उसमें हमारे पास डक्ट मौजूद थी, लेकिन ये जितने भी सारे ग्लैंड्स हैं, थायराइड हो गया, थाइमस हो गया, पेनक्रियाज हो गया, एड्रीनल हो गया, टेस्टिस, ओवरीज, इन सब की जो सिक्रीशंस हो रही हैं वो विदाउट डक्ट होंगी, ठीक है। अच्छा, पेनक्रियाज की जो एंजाइमेटिक सिक्रीशन होती है, जो लाइपेस वगैरह ये सिक्रीट करता है, वो डक्ट के साथ होगा, ठीक है, जो कि ड्यूोडेनम में अटैच्ड है। लेकिन जो पेनक्रियाज हार्मोन्स जो सिक्रीट करता है वो डक्टलेस होंगे, वो ऐसे ऐसे यूँ यूँ करके पूरे उसमें डिफ्यूज होगा, पूरी अ, जो भी सराउंडिंग सेल्स है उसमें डिफ्यूज होगी उसकी सिक्रीशन, वो किसी पेनक्रियाटिक डक्ट के थ्रू जो है वो नहीं जाएगी। क्लियर है ये बात? पेनक्रियाज का एक रोल,
मिस आप रिपीट कर सकते हैं?
पेनक्रियाज का एक रोल नहीं है, दो रोल है। एक उसका डाइजेशन में होता है जिसमें वो लाइपेस और प्रोटीएजेस वगैरह जो है वो रिलीज करती है। तो एक फंक्शन जो पेनक्रियाज का है वो एंजाइम की रिलीज है। एक फंक्शन होता है वो हॉर्मोन्स को सिक्रीट करता है। हॉर्मोन्स में हमारे पास क्या है, इंसुलिन और ग्लूकेगॉन।
ये दो हॉर्मोन्स है, ये सिक्रीट करता है। एंजाइम्स जितने हैं वो तो डक्ट के जरिए, जो पेनक्रियाटिक डक्ट होती है उसके थ्रू ही जो है वो ट्रैवल करके ड्यूोडेनम में जाएंगे एक स्पेसिफिक जगह पे। ये जो इंसुलिन और ग्लूकेगॉन है ये डिफ्यूज होती है, ठीक है। तो ये आपने देखा होगा कि जो इंसुलिन वाले डिपेंडेंट जो पेशेंट्स होते हैं वो इंजेक्शन अपने टमी पर लगा रहे होते हैं, क्योंकि पेनक्रियास भी बेसिकली वो डिफ्यूज ही कर रहा है, वो किसी डक्ट के जरिए इंसुलिन को रिलीज नहीं कर रहा। तो हॉर्मोन्स के अगर आपको इंजेक्शन भी लगवाने हैं तो आप उसको इंजेक्शंस को वैसे ही लगवा लो जैसे लगवाते हैं, वो पूरे डिफ्यूज ही करेंगे, आपको किसी ब्लड उसमें डालने की जरूरत नहीं है। अच्छा <clears throat> दोबारा से क्लास ज्वाइन करिएगा, मैं इसको एंड कर रही हूँ यहाँ पे।
Okay ma'am.